लेकिन आपको सबसे खास बात ये भी बता दें कि रतन आपको कौन सी उंगली में धारड करने चाहिए साथ ही आपको अपनी राशी और कुंडली के आधार पर अगर आप रतनों का चैन करते हैं तो आपको लाब जरूर होगा वरना परेशानी का सामना करना पर सकता है आपको ये भी बता दें कि अगर आप अपनी राशी और कुंडली के आधार पर रत्न धारड करते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए काफी जादा कारगर साबित होता है तो आज हम आपको अपने इस special report में बताने वाले हैं कौन सी बिमारी के लिए कौन सा रत्न हमें धारड करना चाहिए और इससे हमें पहले ही सतर्क हो जाना चाहिए उसी बिमारी में ये काफी जादा कारगर भी होते हैं तो चलिए आपको बिना देरी के बताते हैं आखिर कौन से हैं वो ऐसे रत्न जो बिमारी में किस बिमारी में कौन सा रत्न काफी ज़्यादा कारगर होता है तो चलिए आपको बताते हैं सबसे पहले पन्ना रत्न की बात करते हैं अच्छे इसमर शक्ति के लिए आप पन्ना रत्न धारड कर सकते हैं वही नीलम को गठिया मिर्गी हिचकी एवं नपुनसक्ता को नश्ट करता है इसलिए आप उसको धरड करें वही फ्रोजा रत्न दैविक आपदाओं से बचाने के लिए फ्रोजा रत्न आपको धरड करना काफी जादा फाइदे मंद होगा वही अगर मरियम की बात करें तो आपके बवासीर या बहते हुए रत्न काफी जादा सुखद अनुभूती का एहसास कराता है जिहां बात करते हैं मारिक रत्न की रत्न व्रधी के लिए आपको बता दें आपकी रक्त व्रधी के लिए मारिक रतन काफी जादा सुखद होता है वहीं अगर आप मोती धारड करते हैं तो मोती धारड करने से आपके जीवन जो इस्ट्रेस है जो तनाव है उसमें भी आपको काफी जादा फायदा मिलेगा आप चिंता मुक्त हो जाएंगे साथ ही अगर मुंगा रत्न पहनते हैं या फिर मोती धारड करते हैं तो इससे मुहासे के लिए आपको बहुत जादा ये फाइदे मन्द होता है कई बार आपने देखा होगा समय समय पर हमारी शरीव पर मुहासे होने लगते हैं जिसके चलते हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है इसलिए आप मुंगा और मोती धारड करेंगे तो आपके मुहासे में ये वर्दान साबित होगा अगर आप पुखराज की बात करें तो पुखराज दांतों के लिए काफे ज़्यादा शुभरत्न माना गया है वहीं गोमेद रत्न जो होता है वो गले की खराबी के लिए आप गले से परेशान हैं गले की समस्या से आपको दिक्कत हो रही है तो आप बिना देवी के गोमेद धारड कर सकते हैं यहां यह इसके लिए काफे ज़्यादा कारगर उपाय होता है वहीं आपको बता दें तामे की चेन अगर आप पहनते हैं तो कूकर खांसी के लिए ये काफ़ी ज़्यादा कारगर होता है वहीं तामे की चेन से खांसी चुमंतर हो जाती है तो ये कुछ रतनों को अगर आप धारड करते हैं तो इने बीमारी में आपको लाभ जरूर मिलेगा तो दर्शकों आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही हम फिर हाजिर होते हैं किसी अन जानकारी के साथ तब तक के लिए आप देखते रहिए और बने रहिए नेक्स्ट नाइन भक्ती सागर के साथ नमस्कार